हेलो विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर शोभा कमल मीना, सह आचार्य प्राणीशास्त्र, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। विद्यार्थियों, आज का जो अपना अध्ययन टॉपिक है वो है poisonous and non poisonous snakes, अर्थात विषैले एवं विषहीन सर्प्स। स्नैक्स सामान्यतः विश्व में सभी स्थानों पर पाए जाते हैं, जिनकी लगभग 350 से अधिक जातियां भारत में पाई जाती हैं। ये स्नैक्स विषैले एवं विषहीन दोनों प्रकार के हो सकते हैं, जिनके काटने से मानव की प्रतिवर्ष बीस हजार व्यक्तियों के लगभग मृत्यु के शिकार होते हैं। विषैले एवं विषहीन सर्पों में अंतर। स्नैक्स की विभिन्न जातियों में केवल 20% ही जातियों के स्नैक विषैले होते हैं। विश्व की सर्पों की जातियां में से भारतवर्ष में लगभग 70% विषैली जातियां पाई जाती हैं, जिनमें से लगभग 40% जातियां स्थलीय तथा 30% समुद्री जल में पाई जाती हैं। स्नैक्स विषैला है या विषहीन की पहचान सिर के आकार, सलकों का आकार, फैंग्स जिनको सर्पदंत कहते हैं एवं टेल की आकृति द्वारा किए जाते हैं। भारत में पाए जाने वाले विषैले स्नैक्स मुख्यतः करेत यानी बंगारस, वाइपर, कोबरा तथा सी स्नैक है। स्नैक्स को आंतरिक रूप से देखकर की बाइटिंग अपरेटस जैसे विष ग्रंथियां, विष नलिका, विष दंतु की उपस्थिति है तो स्नैक निश्चित रूप से विषैला है, जिनका परीक्षण स्नैक को मारकर या मरे हुए का मुख खोलकर ही कर सकते हैं, जैसे वाइपर, करेत, कोबरा इत्यादि।
स्नेक की पूंछ पतवार की तरह है, यानी कि लेटरली फ्लैटेड, यानी पासरों से चपटी है तो स्नेक निश्चित रूप से विषैला है, जैसे हाइड्रोफिस सी स्नेक, एनहाइड्रीना यानी लैंड स्नेक। यदि स्नेक की पूंछ गोल है तो स्नेक स्थलीय होगा, तो विषैला एवं विषहीन दोनों ही प्रकार का हो सकता है, जिनकी पहचान आँखों के बीच सिर के ऊपर यदि सल्क बड़े हों तो स्नेक विषैला है, वह सल्क छोटे हैं तो विषहीन स्नेक होगा। उदर के स्केल या सल्क के आधार पे अपन विषहीन एंड विषैले सर्पों की बात करते हैं। स्नेक की उदर में यानी एब्डोमेन में सल्क छोटे हों तो स्नेक विषहीन होगा। स्नेक की एब्डोमेन में पतले सल्क परंतु पूरी लंबाई में हो तो स्नेक विषहीन, जैसे अजगर। स्नेक की उदर में सल्क लंबे और पूरी चौड़ाई तक फैले हों तो स्नेक विषैला एवं विषहीन दोनों ही प्रकार का हो सकता है, जिससे आँखों के बीच सिर के ऊपर के सल्कों की व्यवस्था एवं परिमाप को देखकर पहचानते हैं। सिर के सल्क या हेड स्केल्स। स्नेक के सिर के सल्क छोटे, सिर त्रिभुजाकार हो तो स्नेक विषैला होगा, जैसे वाइपर। यदि हेड सल्क बड़े हो तो स्नेक विषैला एवं विषहीन दोनों ही हो सकता है, जिसको उनकी स्केल की व्यवस्था एवं परिमाप को देखकर पहचानते हैं। लोरियल गुहा या गड्ढा यानी लोरियल पिथ। स्नेक के सिर के सल्क बड़े हों तथा नेत्र एवं नासा छिद्र के बीच लोरियल पिथ पाया जाए तो स्नेक विषैला होगा।
पीठ के शल्क यानी कि डोर्सली। यदि स्नेक की पीठ या डोर्सल रीजन में शल्क में यदि बीच बीच में पंक्ति के शल्क बड़े व हेक्सागोनल यानी षटकोणीय हों तथा निचले जबड़े का चौथा शल्क सबसे बड़ा हो तो स्नेक निश्चित रूप से विषैला होगा, जैसे बंगारस या क्रेत। सिर पर शील्ड की उपस्थिति। यदि सिर पर शील्ड की उपस्थिति को एब्डोमन पर परवाल धब्बे यानी स्पेक्टेकल मार्क्स उपस्थित हों तो सर्प विषैला है। यदि हेड पर शील्ड की उपस्थिति हो एवं थर्ड सुप्रालेबियल शील्ड हो तो नेत्र एवं नासा छिद्र को पूरा छूता व थर्ड सुप्रा लेबलिय लेबियल हो तो सर्प विषैला होता है, जैसे कोबरा। यदि सिर पर शील्ड उपस्थिति हो तथा शील्ड का आकार सबसे बड़ा व फोर्थ इंफ्रालेबियल हो तो एवं हेक्सागोनल यानी षटकोणीय पर हो तो सर्प विषैला होता है, जैसे बंगारस या क्रेत। यदि सिर पर, पीठ पर एवं उदर पर वर्णित चिन्हों का न हो तो निश्चित रूप से सिर्फ सर्प या स्नेक विषहीन होगा। अब बात करते हैं विष उपकरण या अपरेटस की। सभी poisonous स्नैक्स के शीर्ष भाग में poisonous अपरेटस पाए जाते हैं, जो अविषालु सर्पों में नहीं पाया जाता, अर्थात विषहीन स्नैक्स में ये अनुपस्थित होते हैं। विष उपकरण के अंतर्गत एक जोड़ी विष ग्रंथियाँ, इनकी वाहिनियाँ, फैंग्स जिनको विषदंत कहते हैं, तथा पेशियाँ या मसल्स सम्मिलित किए जाते हैं। Poisonous ग्लैंड ऊपरी जबड़े यानी विषैले स्नैक्स के अपर जा में भीतर की ओर दोनों और एक एक विष ग्रंथियाँ नेत्र के नीचे व पीछे स्थित होती हैं। ये रूपांतरित अधर लेबियल या पेरोटिड ग्लैंड्स होती हैं। सी स्नैक्स यानी हाइड्रोपिस में poisonous ग्लैंड छोटी व अंडाकार तथा स्थलीय प्रजातियों के विषैले सर्पों में बड़ी व नालाकार होती है। प्रत्येक ग्रंथि पर तंतु की संयोजी ऊतक यानी फाइबर कनेक्टिव टिश्यू का आवरण बना रहता है। इन पर पंखे के आकार की संकुचनशील पेशियाँ भी स्थित होती है। इन्हें टेम्पोरल पेशियाँ या मसल्स कहते हैं, जिनके खींचने से ही विष ग्रंथियों से विष सर्प दंश के दौरान विष नलिकाओं में निकलता है। विष डक्ट्स यानी प्रत्येक विष ग्रंथि एक सक्रिय यानी नेरो पोइरस ट्यूब्स या नलिका आगे की ओर निकलकर विष दंतु को ग्रूज या खांच या नाल में प्रवेश करती है। फैंग्स मैक्सिला बोन्स से संलग्न दंत विष दंत कहलाते हैं। ये लंबे, कर्व्ड, शार्प व तीखे होते हैं। इनका कार्य शिकार की देह में या शरीर में सुई की तरह विष को प्रवेश कराना होता है। नष्ट होने पर पुनः फैंग्स का वापस यथास्थिति में दांतों का निर्माण हो जाता है।
पॉइजन स्नेक में इनकी संरचना में विभिन्नताएँ पाई जाती हैं। वाइपर्स एंड रेटल स्नैक्स में प्रत्येक मैक्सिला पर एक बड़ा सक्रिय विषदंत स्थित होता है। यह आकार आधार भाग में सभी दिशाओं में एक कवर्ड द्वारा घिरा रहता है, जिसके भीतरी कुछ आरक्षी एवं विकासशील विषदंत होते हैं। विषदंत के इनेमल भाग में से होकर खोखली विष नलिकाएँ बढ़कर शीर्ष पर खुलती है। इस प्रकार विषदंत गतिशील होते हैं एवं मुख बंद करने की स्थिति में मुख की छत के निकटस्थ साइलोग्लाइफस में स्थापित हो जाते हैं। इन्हें पाइप के समान खोखली संरचना वाले विषदंत साइफोनोग्लाइफ्स कहलाते हैं। कोबरा एंड क्रेत एवं कोरल स्नैक्स में विषदंत अपेक्षाकृत छोटे होते हैं एवं स्थायी रूप से खड़े रहते हैं, अर्थात अगतिशील होते हैं। इन विषदंतों की पूरी लंबाई में शीर्ष तक खांच पाई जाती है। ये प्रोटेरोग्लाइफस फैंग्स कहलाते हैं। कोलुब्रिडी फैमिली में के स्नैक्स में विषदंत या फैंग्स छोटे होते हैं। मैक्सिला हस्ती के पश्च संलग्न होते हैं तथा पश्च सिरे पर खांच पाई जाती है। ये ओफियोस्लोग्लाइफस फैंग्स कहलाते हैं। Thank you.